असलाम उलेकुम दोस्तों घाजी के रियेट्स पे आप लोगों को वेलकॉप कहते हैं आज की वीडियो में आप लोगों के साथ यह जो नेक हमने त्यार किया है इसकी बहुत ही खुबसूरत और आसां सी कटिंग आप लोगों के साथ शेयर करूगी तो देखें इस तरह से हमन इस गले को त्यार किया है कट वरक वाला यह हमने नैक बनाया है तो तो आँड्र और इस लोगों के साथ करना पिछले गले के दो तीन तरीके आप लोगों के साथ शेयर करूंगी तो चलिए कटिंग को शुरू करते हैं तो देखें इस की कटिंग के लिए हमने 9 इंच लंबा और 8 इंच चोड़ा बुक्रम का पीस लिया है अब हम इसको सेंटर में से इस तरह से फोल्ड कर लेंगे इस तरह से इसको फोल्ड करने के बाद अब हम यहां पर चुड़ाई में तीन इंच इस पर निशान लगा लेंगे इस तरह से और लंबाई में 8 इंच का बोक्स बनाएंगे पिछली बहुत सारे वीडियो में मैं आप लोगों के साथ 7 इंच का बोक्स बनाना शेयर कर चुक लेकिन इस लैक में हम 8 इंच का बोक्स बनाएंगे अब यह देखें दूसरा निशान हमने यहां पर 8 इंच नंभाई में लगा लिया है इस तरह से इस तरह से सिंपली को रौंड शेप दे रही हूं इस तरह से गोल शेप देने के बाद हम इस तरह से बुकरम का एकॉर्फ पीस ले लेंगे और इस Works तरह असरा से से और सोटरम में इस तरह से 5 लोड गाने के बाद अब हम इस 270 शेप देंगे इस तरह से इस नेशान को इस निशान के साथ मेला देंगे और कटिंग कर लेंगे हमारे पास जो कट है वो ब्रक्राई चुका है इन सर्फ है अब हम यहां से जिस तरह से मैंने ये नेक त्यार किया है तो मैंने सेंटर में से इसको इस तरह से गोल रखा है तो अब आपकी मर्जी है अगर आप इस तरह गोल रखना चाहते हैं तो इस तरह से इस कट को फोल्ड करके तो यहां से देखें सेंटर में से यहां से इस तरह पहला हमने फोल्ड करके लगाया है तो दूसरा अब हम इसको खोल के लगाएंगे निशान इस तरह से अब इस काट को यहां पर रखते हुए यहां पर ड्रा कार लेंगे अगर इस इन काट को हम ज्यादा बनाना जाते हैं तो फिर हम गले की चुड़ाई भी जो है वह एक चीज़ हमारे पास यह खी नंबाई जो है वो आगया इसलिए हमने एक इंजिश्टा फि रखा रखाता अब आम इसकी कटिंग आ लेंगे बाहर की तरफ से भी सको ड्रा कार के इस तरह से अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे देखें इस तरह से हमने स्नैक की कटिंग जो है वो कम्प्लीट का लिए अमीद करती हूं आज की वडियो आप लोगों को पसंदा ही होगी मिलते हैं नेक्स्टूडियो में तब तक के लिए अलाहाफेज